हाई फ्रेंड्स हमाद शुके एक उच लग वीडियो के शानत फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि हमारी जो कॉस्चन बैंक की सीरीज है और जो प्रीवोडस पेपर की सीरीज है उसमें हमने काफी जादा वीडियोस पोस्ट कर दी है जो कि आपको काफी जादा मध्यत mathematics के हमने काफी ज़्यादा chapters कवर करवा दिये हैं और यह जो प्रीवोड के सीरीज इसमें हमारी सेकंड वीडियो है फ़स्ट वीडियो में आपको mathematics का प्रीवोड का एक्जाम पेपर था उसका हमने आपको पूरी आंसर शीट दे दिये तो अगर आपने अभी तक वह वीडियो कि इसमें हम आपको physics का प्रीवोड का पेपर है वह हम आपको देंगे देखिए physics 2021 70 marks का हमारा पेपर होता है मैं आपको बता हूँ तो यह पेपर जो है यह हिंदी में हुआ था यह हमने काफी मैनत के बाद इसे convert किया है तो कि हमारे English medium के जो students होते हैं वह काफी परिशान होत हमने यहां पे पूरा जो एक्जाम पीपर है वो गनवर्ट किया हुआ है यह जो एक्जाम पीपर रहेगा यह आपको description में हम आपको डेव के form में दे देंगे देंगे इसमें हमारे इसमें हमारे 22 questions है friends मैं आपको बता हूँ तो हमारे जो सिक्चा मंत्र येंदर सिंग परमा questions systematic दिये हुए हैं इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको जितने भी questions हैं जो की paper में आए हैं वो हमने सारे questions दिये हुए हैं हमने यहां पे जो और में question रहते हैं हमने आपको वो भी दिये हुए हैं को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड कॉशन दिये हुए हैं तो मैं आपको बता हूँ कि अगर आप बोर्ड एक्जाम के तैयारी कर रहे हैं तो आप यह कॉशन पेपर जरू करके जाएं तो कि हो सकता है कि जो हमारा वेपर रहे वो इसी में से आ जाए या पर कुछ कॉश्चन से इसमें से आ जाएं तो हमें किसी जो हमारे दूस्ते उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी है जो MP वोड हमें कभी भी डेट शीट दे सकता है फिर एक्जाम के टाइम पे इतना प्रेशर बढ़ जाएगा आपके उपर कि आप समझ नहीं पाएंगे कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है अगर आप प्री बोड एक्जम की तैयारी कर रहे हैं आप हमारे जो जैनन अकेडमी या इसको सस्क्राइब किजिए अगर आप नहीं रखने किया है तो गंटी का पटन में आप उसे भी दबा दीजिए क्योंकि हम जो MP वोड की जितनी भी अपडेट्स आती है या फिर उनका जो इस्टडी का जो मतीरा आता है वो हम आप सब आपको प्रवाइड करते हैं आपको हमेशा अप टूडेट रखेंगे तो फ्रेंट्स मैं तो यह ही कहूंगा कि अगर कोई स्टुडेंट हमारा ऐसा है जिसने अभी तब कुछ भी पढ़ाई नहीं की है क्योंकि जो दिक्कत आ और आप मेरी मानिये तो मैं आपको बताऊं कि जो एक्जाम के पर रहेगा वो काफी हद तक उसी में से आएगा तो कि यह कॉशन बैंक और प्रिवोड कराने का मकसद उनका यही रहता है कि जो हमारे इस्टुडेंट से इनकी तहारी अच्छी हो जाए अपने जो जैनल अके थांक यू